कितुनों पैसा बाटेंगे बीजेपी जदियू बाले इसलिए हमाँ पुलिस प्रसासर का ध्यान का है आप जान रहे हैं बोलना भी नहीं चाहते हैं लेकिन होम डिलेवरी पर है कि घर में चापा कल दे देते तो साध एक एक सो करोर परतेक जिले में बचाते तो पंचायती र ये दोनों तरफ से नेक टुनेक फाइट होने की संभावना है अभी हमारे साथ समीर महसेठ है मदवनी से विधायक भी है और वैशे समाज के अध्यक्ष भी है अरजेडी की तरफ से और देखिए यहां पर शर्फुदिन पूर में अभी हम लोग टहल रहे हैं ये बैपारी के बाद सभी नों से पूछेंगे और सही माने में जब मुल्यांकन करेंगे तो पता चलेगा पूरे बिहार में ब्यापाडियों की जो इस्तिती है और उसमें से अलग-अलग चर्चा करने लेंगे तो एक घंटा से ज्यादा का होगा अलग है स्वांकार समाज, स्यक्रों हत करते हैं जाता है पता चलता है कि सटकार का ध्यानिरा पुलिस प्रसासन का ध्यान का है आप जान रहे हम बोना भी नहीं चाहते हैं लेकिन हों डिलेवर्य पर है पुलीश उधर लगी हुई है तो दोलग्यों पर कहां से जाए गा हमको बता दीजे आप बता दीजे जनलन योजना में पुरे बिहार में क्या हो गया अगर मेरा करना एक गर में चापा कल दे देते तो सद एक एक सव करोर परतेक जीले में बचाते लेकिन उन्होंने नहीं बचाने का काम किया और उसी तरीके से GST का मामला हो ब्यापाड का जितने भी तरह का आप समझते हैं 12 से चुदह इंस्पेक्टर राज है भारत के चाहर को हमारे समाज के हैं कर दंब नहीं कर देंगे तो सस्ता ब्याज लेते हैं 10% मुल्च अडाते हैं तो लोग करते हैं लोग चोडा के चल रहा है यहीज पेदस्ट का है कि एट जेट की पाटी है राष्टि जनता गल और आपने देखा होगा कि 6 अभी विधान परिशद में जीते और 3 independent हमारे जो जीते हैं जहां कभी हो उनको आना होगा पार्टी के साथ आएंगे लेकिन सबसे ज्यादा 24 में 24 में 6 जीते है और 3 जो रिबल थे वह भी जीत गया और एक कौंग्रेस माँ जीत गया चुनाओं का कितना ज्यादा एफेक्ट आपको वो चाहां चुनाओं पर देखने को मिलेगा देखा जाए MLC के चुनाओं से मतलब नहीं है यह पंचायती राज से मतलब है जो पंचायती राज में सबसे हुआ ठगाया गया तो यह मुझा पड़पुर का है रिजल्ट कुछ कुन्मुखार है जिलar सथ को पावर kahur College कि पावर तो 27 डिपार्ट्मेंट का पावर दो पंचायती राज में तम मैं समझूगा कि सरकार हो तुम तो बुडबक मना रहे हो लेकिन वोट की राजनिती में मुझे नहीं कहाना है, बुरुबक नहीं बनाना है, चाहाँ आप हो, चाहाँ हम हो, पिकिन उद्रे के साथ आज आप यहाँ धरातल पर हैं, यहाँ तो तो सिर्फ और सिर्फ व्यापाडियों के बीच हैं, रास्टे जन्तादल के अपने चुना कि बारतिय जनता पार्टी का बैस समाज माना जाता था कि उनका बोट है बिलोग जैसवाल से जीत गए मैसे चला गया कि जैसवाल सूरी कानू कलवार रोनियार चापन उप जाती अब बीजेपी को छोड़ रहा है और यह टूट रहा है तो हम आप जानके चलिए कि हम लोग कहने के बाद टोटल वैस वोट यहां का बोचा का जब ट्रांसफर लेगा तो यह जीत 20,000 वोट से ज्यादा का होगा यह हम आपको कहते हैं और किसी का हिम्मत हो बीजेपी वाले को इस चुनोती सुखार करे और पू से एक इस्पेक्टर राजका खतम कर दे तो मैं समझूगा कि तुम ही तैसी हो इसलिए मेरा मानना है कि बुच्छा का सीट आने वाला समय दो दिन के बाद आपको बताएगा कि तुनों टर्न करेंगे कि तुनों पैसा बाटेंगे बीजेपी जदी उबाले चुका अंत में अब आप आगे हैं प्लीज हम लोग घर धर रहे हैं तो घर धर लेंगे तो पता चल जाएगा फिर नहीं बटेगा बाटना तो उनका का पैसा रोकने के लिए समीर महासेट जी को यहां उतार आगे पार्टी का जो आडिलोजी है उस आडिलोजी में जो अपने आपको ठगा दो दिन है लगातार है दो दिन फतेफूर में है जी जी दो आज भी है कल भी है लास्ट डे भी रहेगा ताकि कभी भी एगेंस वी परिस्तिती भी हो तो हम लोग वैस बोट आदारी ता पूरे एटूजेट का जो हमारा पार्टी है राष्टे जनता जल जो तेज़ी का तारापूर की घटना याद है ना जी में उपचुना वहां क्यों आप ही बताएए आपने सही याद दिलाया सरकारी तंत्र उनाईस राउंड तक हमारा तारापूर जीतता रहा वीसमा एकाएसमा में हार गया वही बात आपका आज ही आपने बता और अभी साही बात करेंग इतना भूल गया निश्चित तौर पे क्या करेगा ये तो इस्तिती है पर इस्तिती हर एक दिन दीन होता है रात होता है तो अभी लोग भूलते हैं हमारा वह भूलना नहीं है यहां की जनता को वही बताएंगे कम मार्जिन से हार जीत होगा तो वही तारापूर की घटना दोड़ा देगा इसलिए पचीस देर वोट से ज्यादा जिताने का प्रियास करो ताकि वह तारापूर की घटना अपने चीजों को समझा और आपका अगर देखने वाले ज्यादा टी यार्पी डेट मिलेगा तो थोड़ा हमको भी शेयर दीजेगा इसका ताकि हम आपी के भाई हैं दपसाई भी करते हैं और राजनिती भी करते हैं धोखा नहीं देते हैं पुरा भवी से हैं सर नेता जी लोग बहुत बहुत हैं हमारा और हमारे जैसे ही वाओं का ये लोग भवी से हैं लेकिन ये भवी से जहां इनको सामारना होता है वहां ये लोग सुस्ती चा लागू कर दिया और विधायक जी अभी बात कर रहे हैं वैसे समाज को लेकर हमने तारापूर का आपको एक आकड़ा दिखाया था तारापूर में अभी हाली में उप्चुनाव संपन हुआ है और लगतार वहां सभी पब्लिक उपनियन दिखा रहे हैं यहां भी आप देख लिजे जरा नजर डाल करके इस शेत्र से भी हम आपको पहले ही पब्लिक उपनियन दिखा चुके हैं एक बार फिर से बातचीत करेंगे और दिखाएंगे अगली ख़बर में आप बने रहे हैं अभी के लिए हमारे ही साथ नमस्कार